आकाशे तारकम लिंगम पाताले हाटकेश्वरम मृत्युलोके महाकालम लिंगत्रयम नमोस्तुते। अवंतिका, अवंतपुरी, प्रातकल्पा, विशाला, स्वर्णश्रृंगा, उज्जैनी, Ujjain में आपका स्वागत है। मैं हूं अश्विनी कुमार मिश्र। प्राचीन काल से Ujjain की धरती सनातन संस्कृति की दिव्यता और भव्यता को पूरी दुनिया के सामने प्रदर्शित करती रही।
अयोध्या, मथुरा, माया, काशी, कांची, अवंतिका, पुरी, द्वारावती चैव सप्ततैताः मोक्षदायिकाः। अवंतिकापुरी सनातन धर्म दी सप्त पुरियें चा इक ऐ। गरुड़ पुराण दे मताबक जेह्ड़े सत्त नगर मोक्ष प्रदान करने आह्ले न, उंदे च अवंतिका यानी अज्जै दे Ujjain दा जिक्र मिलदा ऐ। पुराणें च बी स्पष्ट ऐ, आज्ञा चक्रम स्मृतां काशी या बाला श्रुति मूर्धनि, स्वाधिष्ठानम स्मृतां कांची मणिपुर अवंतिका, नाभिदेशे महाकाल स्तन्मना तत्र वै हरः। यानी भारत दे आज्ञा चक्र च काशी यानी वाराणसी, स्वाधिष्ठान चक्र च कांची ते मणिपुर चक्रै च अवंतिका स्थित ऐ ते नाभि देश च आपूं भूत भावन भक्तवांक्षा कल्पतरु श्री महाकालेश्वर भगवान शिव विद्यमान न। अवंतिका गी भगवान विष्णु दा चरण यानी विष्णु पादम बी आखेआ जंदा ऐ, जित्थै भगवान विष्णु दस विग्रहें च साक्षात विद्यमान न। इ'यै पुन्न धरती Ujjain दी नगरी जगदम्बा मां हरसिद्धि लेई बी पूरी दुनिया च मशहूर ऐ, जित्थै माता सती दी कूनी डिग्गी ही ते अज्ज शक्तिपीठ दे रूपै च ओह् प्रतिष्ठित न। इस पवित्र धरतै पर शिव, चरासी शिवलिंग, अष्ट भैरव, एकादश रुद्र, बारां आदित्य, छे गणेश ते चौबी देवियें दा वास ऐ।
सनातन संस्कृति के उज्जवल प्रकाश स्तंभों में हमेशा Ujjain शामिल रहा है। Ujjain की धरती महाराजा विक्रमादित्य की धरती है, ये भर्तृहरि की धरती है, ये कालिदास की धरती है और साथ ही साथ ये धरती है वाराह मिहिर की। पृथ्वी के नाभि केंद्र होने का गौरव इसे प्राप्त है। ये वही धरती है जिसे शून्य देशांतर होने का गौरव प्राचीन काल से प्राप्त है और सही मायने में महाकाल की इसी धरती से आदिकाल में काल की गणना होती थी।
स्कंद पुराण दे मताबक एह् थाह्र नवग्रहें दे अधिपति मंगल हुंदी उत्पत्ति दी थाह्र बी ऐ, जेह्ड़े शिव थमां गै पैदा न ते धरती माता दे पुत्तर आखे जंदे न ते इत्थै मंगलनाथ आपूं शिवलिंग दे रूप च भक्तें दा कल्याण करदे न।
ऐसा हमारे धर्म ग्रंथों में जो दर्शाया गया है, बारह जो ज्योतिर्लिंग है, जो बारह स्थान है भारत के, उनको ज्योतिर्लिंग का दर्जा प्राप्त है। तो उसी में से तृतीय ज्योतिर्लिंग के रूप में भगवान महाकाल यहाँ पर उपस्थित हैं। भगवान की उपस्थिति तो निश्चित रूप से चराचर जगत में समाहित है, जर्रे जर्रे में उनका नूर समाहित है, जर्रे जर्रे में उनकी आभा प्रतिभा समाहित है। लेकिन कुछ ऐसे बिंदु होते हैं जहाँ पर विशेष एक ऊर्जा, विशेष एक एनर्जी होती है। उन्हीं बिंदुओं में से एक ये, ये भी स्थान है जो भूमि का केंद्र भी माना जाता है, धरती का नाभि केंद्र माना जाता है। और ऐसी मान्यता है कि प्रलय काल में भी इस भूमि का लय नहीं हो, प्रलय नहीं होता है।
शिप्रा दा तट ते उज्जैनी दी धरती आदि कवि वाल्मीकि थमां लेइयै कश्यप जनेह् केईं ऋषियें दी तपोस्थली बी रेही ऐ। Ujjain गै ओह् थाह्र ऐ जित्थै समुंदर मंथन परैंत अमृत कलश दियां किश बूंदां डिग्गियां ते इ'यै वजह ऐ जे इत्थै हर बारें ब'रें च सिंहस्थ कुंभ आयोजित कीता जंदा ऐ। सनातन काल थमां Ujjain दा गैह्रा रिश्ता चरम पर पुज्जेआ चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य हुंदे शासनकाल च। विक्रमादित्य दे समें थमां गै उत्थै ज्योतिषीय गणना गी विकास ते समृद्धि मिली। अक्षांश रेखा कर्क बी इत्थुआं Mahakal Mandir दे शिखर थमां होइयै लंघदी ऐ।
प्रलयो न बाधते, प्रलयो न बाधते तत्र महाकालपुरी, अर्थात महाकाल की नगरी प्रलय के प्रहार से भी मुक्त है। हजारों वर्ष पूर्व जब भारत का भौगोलिक स्वरूप आज से अलग रहा होगा, तब से ये माना जाता रहा है कि Ujjain भारत के केंद्र में है।
अवन्तिकायां विहितावतारं मुक्तिप्रदानाय च सज्जनानाम् अकालमृत्योः परिरक्षणार्थं वन्दे महाकाल महासुरेशं वन्दे महाकाल महासुरेशम्।
शंकर के सानिध्य में साधारण कुछ भी नहीं है, सब कुछ अलौकिक है, असाधारण है, अविस्मरणीय है, अविश्वसनीय है। और महाकाल का आशीर्वाद जब मिलता है तो काल की रेखाएं मिट जाती है, समय की सीमाएं सिमट जाती है और अनंत के अवसर प्रस्फुटित हो जाते हैं। अंत से अनंत यात्रा आरंभ हो जाती है।
नाभिस्थल दी इस्सै ऊर्जा दे विस्तार लेई ते पूरी दुनिया लेई भगवान महाकालेश्वर हुंदे दर्शन पूजन गी होर सौखा बनाने गितै प्रधानमंत्री मोदी होरें महाकाल परिसर लेई विस्तार दी योजना बनाई ते मार्च 2019 च इस विस्तार कार्य दा शुभारंभ होआ।
अथात्मानगुं शिवात्मानगुं श्रीरुद्ररूपं ध्यायेत्। शुद्धस्फटिकसङ्काशं त्रिनेत्रं पञ्चवक्त्रकम्।
कोरोना जनेही महामारी ते तमाम मुश्कलें दे बावजूद दिन रात अनथक जतनें कन्नै कीते गेदे इस्सै योजना दे पैह्ले चरण दा कम्म हून पूरा कीता गेआ ऐ ते आखिरकार देसै गी मिलेआ नमां भव्य अद्वितीय अलौकिक महाकाल लोक।
महाकाल महाकाय, महाकाल जगतपते, महाकाल महायोगिन, महाकाल नमोस्तुते। महाकाल के लोक की 2016-2017 में संकल्पना होती है और ये साक्षात स्वरूप धारण करता है। ये संकल्पना साकार होती है साल 2022 में। सही मायने में ये त्वदीयाय कार्याय बद्धा कटियम के महामंत्र को लेकर चल रहे राष्ट्र की एक कार्यांजलि है भगवान शिव को। सही मायने में ये एक संकल्प की सिद्धि है।
शिवमय एह् लोक अद्भुत ते विहंगम ऐ। इत्थै बने दे भित्ति चित्र शिव हुंदी पौराणिक कथा थमां प्रेरित न। इसी चारें बक्खिया खु'ल्ला बनाया गेदा ऐ ते पिनाकी, शंख, नंदी ते नीलकंठ द्वार बनाए गे न। नंदी मुक्ख द्वार ऐ ते इत्थुआं दाखल होने पर 108 स्तंभ ते महाकाल हुंदी प्रतिमा दे कन्नै कमल सरोवर दे दर्शन होङन। संस्कृति ते अध्यात्म दा अद्वितीय संगम ऐ महाकाल लोक। औने आह्ले श्रद्धालुएं लेई होर मती सुविधाएं आह्ला होग एह् नमां लोक। इसी रुद्र सागर दे चारें बक्खी विकसित कीता गेआ ऐ। करीब 900 मीटर थमां मता लम्मा एह् महाकाल कॉरिडोर लोकें गी सिद्धे गर्भगृह तगर लेई जाग। परिसर च नटराज, गणेश, कार्तिकेय, दत्तात्रेय अवतार, सप्त ऋषियें दियां प्रतिमां स्थापित न ते उत्थै शिव, सती ते समुंदर मंथन दे दृश्य बी उकेरे गेदे न। इस पूरे नमें निर्माण कन्नै मंदर बड़ा व्यवस्थित होई गेआ ऐ।
महाकाल का महालोक अपने आप में वास्तु और शिल्प का अद्भुत नमूना है। 900 मीटर से ज़्यादा ये लंबा है और साथ ही साथ इसके एक एक दीवार पर शिव पुराण की अनेक कथाएं चित्रित हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे ये जो मूर्ति है ये ताड़कासुर के पुत्रों त्रिपुरासुरों के वध की कहानी को प्रदर्शित करती है। भगवान ब्रह्मा से वरदान पाने के बाद जब त्रिपुरासुर ने पूरे विश्व में आतंक मचाया और समूची मानवता त्राहि त्राहि करनी पड़ी तो भगवान शिव को साक्षात अवतार लेना पड़ा। उन्हें वरदान था कि विशेष रथ और विशेष अस्त्र से ही उनका संहार किया जा सकता है। तो भगवान शिव ने ऐसे रथ पर वो आरूढ़ हुए जिसके स्वयं ब्रह्मा सारथी थे।
ऐसा धनुष उन्होंने बनाया जिस जो कि सुमेरु पर्वत से बना था। प्रत्यंचा जिसकी सर्पराज वासुकी की थी, बाण के रूप में स्वयं यमदेव थे और साथ ही साथ इसके जो रथ के पहिए थे वो सूर्य और चंद्र द्वारा संचालित थे। और इस अद्भुत रथ पर आरूढ़ होकर उन्होंने त्रिपुरासुर के संहार का जो स्थान चुना वो स्थान Ujjain ही रहा। तो ऐसी अनेक कथाएं, अनेक शिव की महिमा को वर्णित करते हुए अनेक पुराणों के संदर्भ यहाँ के भित्ति चित्रों पर बेहद खूबसूरत तरीके से उकेरे गए हैं।
प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे ब्रह्मांड दी ऊर्जा गी ऋषि मुनियें Ujjain च स्थापित कीता हा। मालवा दा सांस्कृतिक वैभव मराठाएं दे शासनकाल च परतियै जागृत होआ हा। ओह्दे शा पैह्ले Ujjain नगरी दे वैभवशाली इतिहास पर केई हमले बी होए। प्रधानमंत्री होरें Ujjain महाकाल लोक गी राष्ट्र गी समर्पित करदे होई आखेआ जे राष्ट्र दी पंछान तां ऐ जिसलै सांस्कृतिक पंछान उत्कर्ष पर होऐ।
लोक की ये भव्यता भी समय की सीमाओं से परे आने वाली कई पीढ़ियों को अलौकिक दिव्यता के दर्शन कराएगी। भारत की सांस्कृतिक और आध्यात्मिक चेतना को ऊर्जा देगी। मैं इस अद्भुत अवसर पर राजाधिराज महाकाल के चरणों में शत शत नमन करता हूं।
संतें दी नगरी उज्जैनी च मुल्ख भरै थमां तेरां अखाड़ें ते इक सौ चाली थमां मते संप्रदायें दे संत विभूतियें इस कार्यक्रम च हिस्सा लैता ते अद्भुत संदोख बी जाहिर कीता।
हम सभी के लिए एक ऐतिहासिक अवसर है। ऐसा दिव्य अवसर युगों में संपन्न होता है। इसके लिए हम Narendra Modi जी, आदरणीय प्रधानमंत्री जी का समस्त साधुजनों ने हृदय से साधुवाद दिया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे आसपास की जो छटा है उसके अंदर ये स्पष्ट है कि महादेव का जिस प्रकार से कैलाश में लोक है, उसी प्रकार से उज्जैनी के अंदर महाकालेश्वर के पास में ये लोक हुआ है।
हमारा महाकाल से विशेष संबंध है, क्योंकि पहले से हमारे महापुरुष, विरक्त संत महापुरुष यहाँ पर चार चार महीना पहले कुंभ से पहले आकर के डट जाते। और ये उज्जैनी नगरी, इंदौर नगरी और ये संदीपनी आश्रम सारे संसार को, विश्व को जो है शिक्षा प्रदान करने वाले कृष्णम वंदे जगत गुरु, ऐसे जगत गुरु की जो है ये विद्यास्थली आज उसमें जहाँ महाकाल के दर्शन हो रहे हैं, वहाँ सारे संप्रदायों के एक साथ दर्शन, उनके आचार्यों के एक साथ दर्शन।
भगवान महाकाल यहाँ विराजमान हुए अनादि काल से, तब से लेके आज तक भगवान महाकाल की नगरी में इतना भव्य पैमाने पर भगवान के लिए उनके आंगन का जो निर्माण हुआ, उनके आंगन की जो सुंदरता बनी है, हम समझते हैं कि इससे पहले कभी हुआ नहीं। ये नगरी भगवान महाकाल की कृपा से ही अन्न और जल ग्रहण करती है। यहाँ कोई बहुत बड़ा व्यवसाय नहीं है। संभवतः ये नगरी अब पर्यटक क्षेत्रों में मानी जाएगी और जो यहाँ गरीब परिवार निवास करते हैं, शायद उनको अच्छे से यहाँ व्यवसाय मिल पाएगा।
पूरे ब्रह्मांड दे एकमात्र दक्षिणामुखी दक्षिण दिशा च काल देवी स्वामी महाकालेश्वर अपनी प्रातःकालीन भस्म आरती दी अद्वितीय ऊर्जा लेई बी जाने जंदे न। इस सनातन परंपरा दी जिम्मेदारी निभाने आह्ले महानिर्वाणी अखाड़े दे महंत होरें बी इस विस्तार कम्मै पर संदोख जताया।
महाकाल लोक का जो पूरा निर्माण है, ये निश्चित रूप से बहुत ही हमारी वैदिक और ऐतिहासिक पद्धति को, हमारी संस्कृति को दर्शाता है। तो निश्चित तौर पर आने वाली पीढ़ियों को यहाँ से भगवान शिव के विषय में और साधना के विषय में जानने को बहुत कुछ मिलेगा।
उत्थे प्रधानमंत्री होरें विश्वास जाहिर कीता जे भारत दा सांस्कृतिक दर्शन इक बारी फ्ही शिखर पर पुज्जियै दुनिया दे मार्गदर्शन गित्तै तैयार होआ'रदा ऐ।
किसी राष्ट्र का सांस्कृतिक वैभव इतना विशाल तभी होता है जब उसकी सफलता का परचम विश्व पटल पर लहरा रहा होता है। और सफलता के शिखर तक पहुंचने के लिए भी ये जरूरी है कि राष्ट्र अपने सांस्कृतिक उत्कर्ष को छुए, अपनी पहचान के साथ गौरव से सर उठा करके खड़ा हो जाए।
पर्यटन के क्षेत्र के अंदर विकास हो, इसके लिए माननीय मोदी जी, शिवराज जी ने जो प्रयास किए हैं उसकी पूरे देश और दुनिया में सराहना हो रही है।
इसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। मोदी जी और आ, हमारे मुख्यमंत्री माननीय शिवराज जी के सहयोग से यहाँ पर बहुत अच्छा कर दिया है। पहले ये झील क्या बहुत ही छोटा सा और कूड़ा करकट ढेर रहता है, इसमें बहुत ज़्यादा स्लेट थी और गंदगी पड़ी रहती थी। आज ये वाकई में बहुत रमणीक स्थल बन गया है।
यहाँ यहाँ तो बस अब लोग रोज ही आएंगे, क्योंकि यहाँ क्या है, इतना अच्छा माहौल है और इतना जो पहले एरिया था उसका इतना ज़्यादा बड़ा एरिया कर दिया, घूमने की भी जगह बढ़ गई है बहुत ज़्यादा।
देख सकते हैं कि कितना आह्लादित है यहाँ पहुँचे हुए श्रद्धालु, यहाँ के निवासी, और साथ ही साथ यहाँ पर मेले सदृश पूरा वातावरण है। यहाँ लग रहा है कि जैसे दीपावली के पहले ही दीपावली आ गई है, क्योंकि इसके पहले शिवार्पण हुआ महाकाल के इस लोक का। लोगों में ज़बरदस्त उत्साह है और साथ ही साथ उन्हें इस बात का विश्वास है कि नए तरीके से Ujjain की महिमा और गरिमा को, उसकी आत्मा को सजो के विस्तारित किया जा रहा है और उसे और पूर्णता प्रदान की जा रही है।
महाकाल परिसर दा निर्माण कम्म Ujjain दी स्मार्ट सिटी परियोजना दे तैह्त कीता जा'रदा ऐ। दूए चरण दा कम्म बी लगातार जारी ऐ, जेह्ड़ा Ujjain शैह्र ते आले दुआले दे इलाके दी काया पलट करा'रदा ऐ।
Ujjain के डीएम आशीष सिंह जी हमारे साथ हैं। सर, आपसे जानना चाहेंगे, ये संकल्पना जिस तरीके से आज हम चरितार्थ देख रहे हैं, मूर्त रूप में देख रहे हैं, धरातल पर उतरा हुआ दिव्य भव्य स्वरूप देख रहे हैं, कैसे ये शुरू हुई, कैसे ये साकार हुई?
जब माननीय मुख्यमंत्री जी ने सिंहस्थ के दौरान ये अनुभव किया था कि हमें Mahakal Mandir का जो परिसर है इसको और ज़्यादा भव्य और व्यापक स्वरूप दिया जाना है। उसके बाद जो उन्होंने निर्देश दिए थे, जो उन्होंने विज़न सोचा था, उसके हिसाब से हम लोगों ने उस समय काम करना चालू किया था और एक डीपीआर प्रारंभिक रूप से बनाई थी 2017 में, जिसके कैबिनेट के अप्रूवल के बाद में फिर 2018 में इसका टेंडर हुआ था।
जी सर, अगर देखें तो ये पहला चरण अभी बना है, पहले चरण में एक विशिष्टताएं क्या है, क्या क्या वैशिष्ट्य है पहले चरण का?
देखिए, पहले चरण की अगर बात करें तो इसको पूरी तरीके से श्रद्धालुओं के लिए एक सुविधा उपयोगी बनाने का प्रयास किया गया है पूरे के पूरे मंदिर के परिसर को, और बहुत ही भव्य स्वरूप पूरे परिसर को प्रदान किया गया है। 450 लगभग गाड़ियों की यहाँ पर सरफेस पार्किंग है, उसके ऊपर सोलर पैनल्स लगे हैं जिनके माध्यम से इस पूरे श्री महाकाल लोक की विद्युत की आपूर्ति होती है। शिव पुराण और शिव से जुड़ी हुए जुड़े हुए जो अन्य प्रसंग हैं और शिव के जो विभिन्न अवतार हैं उनसे संबंधित म्यूरल्स लगाए गए हैं, उनसे संबंधित मूर्तियां लगाई गई हैं, उनसे संबंधित यहाँ पर दूसरी कलाकृतियां लगाई गई हैं। एक पूरा का पूरा कॉरिडोर है, महाकाल पथ है, जिस पर तिरपन पैनल्स के माध्यम से शिव से जुड़े हुए अनेक प्रसंगों का चित्रण किया गया है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो जो महाकाल वन का कॉन्सेप्ट होता था, महाकवि कालिदास ने भी जिसके बारे में वर्णन किया है और कई जगहों पर वर्णन इसका मिलता है, उससे जुड़े हुए जो पेड़ हैं, चाहे वो कैलाशपति हो, चाहे रुद्राक्ष हो, चाहे बिल्वपत्र हो, वो सारे के सारे यहाँ पर लगाए गए हैं।
बिल्वपत्र के
तो न केवल पर्यावरण की दृष्टि से, हमारे पुराणों की दृष्टि से, हमारी संस्कृति की दृष्टि से, बल्कि एनवायरनमेंट की दृष्टि से भी और श्रद्धालुओं की सुविधा की दृष्टि से इस पूरे श्री महाकाल लोक को डिजाइन किया गया।
जैसा आपने बताया पहले चरण का निर्माण कार्य हुआ, दूसरे चरण में क्या कुछ प्रस्तावित है और वो कितना दिव्य भव्य स्वरूप होगा, कितना और विस्तारित होगा?
पहले चरण में अगर हम लोग देखें तो जो इसका उत्तर का सिरा है या फिर लगभग रुद्र सागर से जुड़ा हुआ सिरा है, उसको हम लोगों ने विस्तारित किया है। अब जो बाकी का दूसरा चरण है उसमें बाकी की जो तीन दिशाएं हैं उसकी तरफ हमारा ज़्यादा ध्यान है। मंदिर को बाकी तीनों दिशा में भी विस्तारित किया जा रहा है। एक तरफ जो बिल्डिंग है, पुरानी बिल्डिंग है 1920 की, उसको एक हेरिटेज धर्मशाला के रूप में डेवलप करके उसके बीच के क्षेत्र को मंदिर परिसर में ही शामिल किया जा रहा है।
सामने की तरफ हम लोग एक कॉरिडोर बढ़ा रहे हैं जिससे कि श्रद्धालुओं को आने में बहुत सुविधा होगी।
सिंहस्थ की आपने बात की, अगर देखें तो ब- पिछले सिंहस्थ में इसकी परिकल्पना संकल्पना हुई, क्या मानते हैं अगले सिंहस्थ को लेकर ये पूरा का पूरा आधारभूत संरचना एक विलक्षण क्षमतावान आयोजन के लिए आपको सुसज्जित करता है?
देखिए, निश्चित रूप से इसकी जो हम लोगों ने डिज़ाइन करी है और माननीय मुख्यमंत्री जी की भी जो मंशा थी वो यही थी कि न केवल सामान्य दिनों के लिए, विशेष अवसरों के लिए और ख़ासतौर पर सिंहस्थ के लिए भी हम लोग एक दृष्टिकोण रखें इसके विकास के समय। इसलिए जितनी भी तरी जितनी भी चीज़ों को हम लोगों ने डिज़ाइन किया उसमें सिंहस्थ निश्चित रूप से हमारे कहीं न कहीं ध्यान में, संज्ञान में रहा है। और न केवल आगे आने वाला सिंहस्थ बल्कि उससे आगे आने वाले भी जो दो तीन सिंहस्थ हैं उनमें जितने भी संख्या में श्रद्धालु आ जाएं, हमारी व्यवस्थाएं, हमारी जो संरचनाएं विकसित हो रही हैं, आराम से सभी को हम लोग बहुत सुविधाजनक ढंग से न केवल दर्शन करा पाएंगे बल्कि एक अलग एक्सपीरियंस लेके सभी श्रद्धालु यहाँ से जाएंगे।
इत्थें दे विस्तार कम्म दा लाह् मंगलनाथ धाम दे विस्तार, सांदीपनी आश्रम दी खूबसूरती, बक्ख-बक्ख आश्रमें गी सुविधाएं कन्नै लैस करने तगर बी पुज्जा ऐ ते शिप्रा तट गी सनाखड़ा बनाने कन्नै लोक बड़े खुश न।
इस वक्त मैं उज्जैनी की पवित्र धरा पर माँ क्षिप्रा के तट के किनारे हूँ। ये वो क्षिप्रा माँ जिसको पुराणों में भगवान श्री वराह के हृदय से उत्पन्न नदी माना जाता है और ये बहुत ही पवित्र घाट है। इस घाट का नाम है राम घाट। राम घाट कहा जाता है कि ये वही घाट है जहाँ पर भगवान श्री राम ने स्वयं यहाँ पर आकर के अपने जो पिता हैं उनके लिए श्राद्ध किया और इसलिए उन्हीं के नाम पर ये घाट सबसे प्रसिद्ध घाट अगर हम कहें क्षिप्रा नदी के तट पर तो यही। और ये प्राचीन आप देख रहे हैं ये आरती स्थल, प्राचीन श्री क्षिप्रा आरती स्थल, जहाँ पर लगातार जो श्रद्धालु हैं उनके आने जाने का जो सिलसिला है वो बना रहता है। ये जो आप कॉरिडोर देख रहे हैं, जो दूसरे चरण का काम होना है उसमें यहाँ से लेकर के सीधे महाकालेश्वर के द्वार तक जो पैदल पार पथ है वो बनाया जाना है और जिसको लेकर के तैयारियां लगातार चल रही हैं और उम्मीद ये की जा रही है कि जब ये काम पूरा हो जाएगा तो यहाँ की जो तस्वीर है वो पूरी तरह से बदली हुई नजर आएगी। लेकिन Ujjain को आध्यात्मिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है।
महाकाल कॉरिडोर का अपना एक आकर्षण है, लोग उसे देखेंगे। और उसमें महाकाल कॉरिडोर में जो बनाया है, रुद्र कलश बनाया है, 108 स्तंभ बनाए हैं और वो रथ बनाया है, तो ये सब ऐतिहासिक पूरा पौराणिक कथा के अनुसार उसमें जितना भी बना है सब वास्तुकला और ऐतिहासिक जो पौराणिक है उसके आधार पे बनाया गया है। वो ऐसे ही नहीं बना दिया कि चाहे जो बना दिया। वहाँ नवग्रह बनाए, सप्त ऋषि बनाए हैं, तो जो भी पौराणिक है वो सब उसमें विद्यमान करा उनने। महाकाल कॉरिडोर के दर्शन करने में आदमी को कम से कम डेढ़ डेढ़ घंटा दो घंटा लगेगा, अगर सही ढंग से अगर वो देखेगा और समझेगा हर चीज़ को। हर चीज़ का अपना एक मतलब है। जो भी वहाँ बना है वो खाली हवा में नहीं बना है, हर चीज़ का वहाँ कुछ ना कुछ मतलब है।
मतलब है। तो चूंकि आप राम घाट पर रहते हैं तो हम आपसे राम घाट का मतलब समझना चाहते हैं, यहाँ की महत्ता समझना चाहते हैं, क्योंकि ये सबसे पवित्र घाट जहाँ से सीधे लोग शायद क्षिप्रा माँ में स्नान करके सीधे यहाँ पर पैदल मार्ग से महा बाबा महाकाल के पास जाना चाहेंगे।
यहाँ पे क्या है, ये राम घाट है और ये शिप्रा नदी है। जब अपना समुद्र मंथन हुआ था और जो अमृत गिरा, अमृत गिरा वो चार स्थानों पे गिरा था। तो जिस जिस जगह वो अमृत छलका उसी जगह कुंभ स्नान मनाया जाता है। तो हमारे यहाँ पे वो कुंभ की जगह सिंहस्थ पर्व मनाया जाता है। जब सिंह राशि पे बृहस्पति आके बैठता है, वो गुरु आता है। जब हमारे यहाँ पे बारह वर्ष में वो एक बार योग बनता है, तो बारह वर्ष में एक बार वो सिंहस्थ का योग बनता है और यहाँ पे कुंभ स्नान उस समय पे किया जाता है। पूरे एक महीने भर का पर्व रहता है।
ये होटल लाइन का जो काम है हमारा, यहाँ पे जितनी भी होटलें हैं वो सब बाहर से आए हुए यात्रियों के द्वारा चलती है। तो पहले एक अनुमानित जो हमारे यहाँ पे पब्लिक आती थी उससे दुगनी आएगी और जो आने वाली पीढ़ी है, जो महाकाल कॉरिडोर बना है, उससे हमारी जो आने वाली पीढ़ी है उनको हमारे शास्त्र के बारे में, हमारे धर्म के बारे में उससे जानकारी मिलेगी।
पहले हम जब चलते थे तो सड़कें छोटी-छोटी होने के कारण काफ़ी कंजेस्टेड होता था और जो व्यक्ति दर्शन लाभ के लिए आता था, परिवार के साथ आता था, तो उसको ऐसा लगता था कि अपन यहीं से वापस हो जाएं। अभी क्या हुआ है कि जो कॉरिडोर बना है, जो सफ़र एक घंटे का था वो मात्र दस मिनट में और बहुत शानदार रहता है, जनरल पब्लिक घूमने के हिसाब से, चलने फिरने के हिसाब से। और सबसे बड़ी बात, धर्म, संस्कार और संस्कृति, हम हिंदू संस्कृति में पैदा हुए हैं तो महाकाल राजा का आशीर्वाद तो सभी पर बना हुआ है और विशेषकर युवा पीढ़ी।
अब ये जो आपने देखा कि पिछले चार सालों में ही ये काम हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में शुरू हुआ और अभी चल रहा है, तो थोड़ा सा बदलाव के बारे में बताइए।
बहुत कुछ डेवलपमेंट हुआ है अब Ujjain को लेकर, सौंदर्यीकरण को लेकर काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है Ujjain में। Ujjain को सुंदर बनाने के लिए, रामघाट को सुंदर बनाने के लिए महाकाल लोक का जो निर्माण हुआ है, कॉरिडोर का जो निर्माण हुआ है, इससे बाहर की जो पब्लिक आती है उसको Ujjain को दर्शन करने में, Ujjain के बारे में, Ujjain की पिछली बातों को जानने में बहुत सहायता मिलती है।
ब्रह्म मुहूर्तै च उज्जैनी भस्म आरती दी दिव्य ऊर्जा कन्नै भरोची दी रौंह्दी ऐ ते दिन भर भक्तें दी आओजाई दा सिलसिला मंदर परिसर च हुंदा गै रौंह्दा ऐ। पर महाकाल लोक दे निर्माण दे बाद हून इत्थै हर रात महाशिवरात्रि दी ऊर्जा जनेहा मसूस हुंदा ऐ। इस नमें रूप कन्नै पूरा शैह्र खुशी च ऐ, उत्साह च ऐ। आधुनिक काल च तुस महाकाल लोक गी भामें गै देसै दे नाइट गार्डन दे रूप च चेता करो, पर Ujjain आस्तै ग्यारहां अक्तूबर यानी महाकाल लोक दे महालोकार्पण दी रात देआली कोला घट्ट नेईं रेही।
वेद वेद के मंत्र मंत्र में, मंत्र मंत्र की पंक्ति पंक्ति में, पंक्ति पंक्ति के शब्द शब्द में, शब्द शब्द के अक्षर स्वर में, दिव्य ज्ञान आलोक प्रदीपित, सत्यम शिवम सुंदरम शोभित। वास्तव में महाकाल के इस श्लोक में आकर लगता है कि सत्यम शिवम सुंदरम की संकल्पना साक्षात साकार हो रही है।
इस विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। मुझे अश्विनी मिश्र और मेरे सहयोगी अजय मिश्र और कैमरा पर्सन स्मृति रंजन मोहापात्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए डीडी न्यूज़। नमस्कार।